Hello friend, welcome to my channel. Friend, आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नापेंगे। तो फ्रेंड, आस्तीन की लंबाई हमारी बारह इंच है। अब आस्तीन में डिज़ाइन बनाने के लिए हम बाकरम लेंगे। तो फ्रेंड, बाकरम हमारी आस्तीन की लंबाई के बराबर होनी चाहिए और इसकी चौड़ाई हम नाप लेते हैं। तो बाकरम की चौड़ाई हमारी पाँच इंच है। हमें इतना लंबा और चौड़ा बाकरम चाहिए। अब हम बाकरम को इस तरीके से एक बराबर में फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद दोबारा हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। एक बार और फोल्ड कर ले इस तरीके से। एक बराबर में आपको फोल्ड करना है तो इस तरीके से एक बराबर में फोल्ड कर ले अच्छे से। तो अच्छे से बाकरम को बराबर कर ले। अब हमें फोल्ड किए हुए बाकरम की लंबाई नापनी है। तो इस तरीके से तीन इंच की हमने लंबाई नाप ली है। तो अब हमें क्या करना है, तीन इंच का आधा पे हमें टिक लगाना है, बीच में डेढ़ इंच पे। तो इस तरीके से हम टिक लगा देंगे। अब इसकी चौड़ाई नापनी है हमें, तो एक इंच की हमें चौड़ाई लेनी है इसकी। हम यहाँ पे इस तरीके से टिक लगा देंगे। अब हम इसे यहाँ से लाइन अप कर ले सीधे में। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हल्की सी तिरछी शेप में हमें इसे लाइन अप करना है इस तरीके से Barfi Cutting में। तो इस तरीके से इसे लाइन अप कर लें। दोनों तरफ से आपको इस तरीके से लाइन अप कर लेना है। तो फ्रेंड, एक बराबर में इस तरीके से इसे लाइन अप करने के बाद इसे अच्छे से एक बराबर कर लें, जो कि अगर आपका कोई भी डिज़ाइन छोटा बड़ा हुआ तो आपका डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसकी कटिंग करना है। तो हम यहाँ से इसे कट कर लेते हैं। जिस शेप में हमने डिज़ाइन बनाया है उसी शेप में हमें इसकी कटिंग करनी है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने बाकरम की कटिंग कर ली है। तो फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन किस तरीके से बना है हम इसे खोल के आपको दिखाते हैं। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरीके से डिज़ाइन बनाने के बाद कपड़े पे इस तरीके से आपको चिपका लेना है इस तरीके की सहायता से। अब यहाँ से हम इस तरीके से फोल्ड करके इस पे सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी फ्रेंड सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, हमने दूसरे साइड में भी सिलाई चला ली है। अब जो हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा है ऊपर के साइड में, इसे यहाँ से कट कर ले। इस तरीके से सिलाई चलाने के बाद फ्रेंड, अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े में हमें बीचों बीच इस तरीके से डिजाइन को लगाना है। यहाँ पे इस तरीके से बीचों बीच हम डिजाइन को एक बराबर में लगाएंगे और इसके ऊपर हम बीच में सीधी सिलाई चलाएंगे।
तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें। तो इस तरीके से फ्रेंड बीच में आपको सीधी सिलाई चला लेनी है। सीधी सिलाई चलाने के बाद जिस शेप में हमारा बाकरम का कटिंग हुआ है उसी शेप में हम इस तरीके से सिलाई चला लेंगे। अब कपड़े को हम यहाँ से इस तरीके से घुमा लेंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है उसी शेप में इस तरीके से कपड़े को घुमाते जाएं और इसके ऊपर सिलाई चला लें। तो फ्रेंड इस तरीके से जिस शेप में हमारा डिजाइन बना है उसी शेप में कपड़े को इस तरीके से घुमाते जाएं और इस पर सिलाई चला लें। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस तरीके से हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हमें इस तरीके से बीच में सीधी कटिंग कर लेनी है। कपड़े को बीच में से हम इस तरीके से कट कर लेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिजाइन है उसी शेप पे हम इस तरीके से कपड़े को कट करके निकाल लेंगे। एक बराबर में आपको कट करना है। सिलाई के बगल में एकदम हल्का सा बगल में आपको इस तरीके से कटिंग करना है। तो इस तरीके से अच्छे से कटिंग करने के बाद फ्रेंड हम बाकरम को इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। आपको बाकरम को फोल्ड करके कपड़े को सीधा कर लेना है। तो इस तरीके से एक बराबर में बाकरम को फोल्ड कर लें। तो फ्रेंड बाकरम को फोल्ड करने के बाद इस्त्री की सहायता से इसे एक बराबर में सीधा कर लें, जो कि इस्त्री की सहायता से आप एक बराबर में सीधा कर लेंगे तो आपको इसके ऊपर सिलाई चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो कि सिलाई चलाने पे आपका डिज़ाइन थोड़ा सा भद्दा दिखता है, तो इस तरीके से आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए हमने इस्त्री कर लिया है बिना सिलाई चलाए। तो देखिए अब हमें क्या करना है, एक छोटा सा कपड़ा लेंगे, एक बटम लेंगे, इसे इस तरीके से अंदर फोल्ड कर देंगे बटम को कपड़े के अंदर। अब धागा लेंगे हम। धागा को हमें क्या करना है, बटम के पीछे की साइड में इस तरीके से टाइटली हमें लपेट देना है। थोड़ा ज़्यादा धागा हमें लपेटना है। लपेटने के बाद हम टाइटली इस तरीके से खींचेंगे और पीछे की साइड जो हमारा कपड़ा है इसे इस तरीके से कट कर लें। तो फ्रेंड इस तरीके से आप मार्केट जैसा बटन बना सकते हैं। मार्केट जैसा बटन हमने ऐसा बना लिया है। अब हमें क्या करना है, डिजाइन में इसे लगाना है। तो फ्रेंड सबसे पहले हम यहाँ पे लगाएंगे डिजाइन में। इसे इस तरीके से एक बराबर में ज्वाइंट करें और सुई धागा की मदद से हम यहाँ पे बटन लगाएंगे। तो इस तरीके से आपको बटन लगा लेना है। तो फ्रेंड सिलाई से जुड़ी हुई कोई भी सामान खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, आप वहां से ऑनलाइन सिलाई की कोई भी सामान खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से अच्छे से एक बराबर में आप बटन लगा लें। बटन को एक बराबर में टाके, जिससे आपका डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगा। इस तरीके से हमने बटन को टाइटली टाकना है, जिससे हमारा डिज़ाइन भी एक बराबर में ज्वाइंट हो जाए और बटन भी। तो फ्रेंड इस तरीके से बटन को टाकने के बाद पीछे की साइड से हम अच्छे से बटन को लॉक कर लेंगे। तो इस तरीके से अब हम पीछे की साइड से बटन को लॉक कर लेते हैं यहाँ से।
इसी तरीके से फ्रेंड हमें सारे डिजाइन में बटम लगाना है। तो बिल्कुल यही स्टेप फॉलो करेंगे हम सारे डिजाइन में बटम लगाने के लिए। तो फ्रेंड हमने सारे डिजाइन में बटम लगा लिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, ये पीछे की साइड जो हमारा बाकरम है इसे हमें तुरपन कर लेना है। तुरपन करने के बाद नीचे की साइड में डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा हम कपड़ा लेंगे। इसे यहाँ पे इस तरीके से हम लगाएंगे और इसके ऊपर हम सीधी सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आपको इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लेना है एक बराबर में। नीचे की साइड में जो हमारा डिजाइन है इसे एक बराबर कर ले इस तरीके से। फिर कपड़े को इस तरीके से ऊपर की साइड में लगाकर इसके ऊपर सीधी सिलाई चला ले। तो फ्रेंड हमने सीधी सिलाई चला ली है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट कर ले यहाँ से हम। अब आस्तीन के कपड़े को हम सीधा कर लेंगे और यहाँ से कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से एक बराबर में आपको फोल्ड करना है। एक बराबर में फोल्ड करने के बाद आपको इसके ऊपर सीधी सिलाई चलानी है। तो हम इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लेते हैं इस तरीके से। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है और हमारा आस्तीन का डिज़ाइन भी। तो इस तरीके से हमने आस्तीन का डिज़ाइन बना लिया है। अब जो ऊपर के साइड में हमारा हल्का सा बाकरम है उसे एक बराबर में हम कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम एक बराबर में इसे कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड हमारा डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।